हेलो एवरीवन, इस वीडियो में आपको Mole concept के जितने भी क्वेश्चन हैं उन सबको एक ही formula से निकालना सिखा दूंगा। वो वाला formula है हमारा number of mole is equal to given mass by molar mass is equal to number of particles. Number of particles में एटम्स भी हो सकता है, molecules या आयंस भी हो सकता है, डिवाइडेड बाई एवोगाड्रोज नंबर। आपको पता है कि एवोगाड्रोज नंबर का जो वैल्यू होता है वो six point zero two two into ten is to power twenty three atoms, molecules या आयंस होता है। अगर मैं नंबर ऑफ मोल्स को शॉर्ट में लिखना चाहूँ तो ऐसे लिखूँगा, स्मॉल एन से लिखते हैं इसको। गिवन मास को मैंने स्मॉल एम से लिखा है, मोलर मास को मैंने कैपिटल एम से लिखा है। नंबर ऑफ पार्टिकल्स को हम एन से लिखते हैं और एवोगाड्रोज नंबर को हम एन ए से लिखते हैं। तो ये वाला formula जो है, इसी फॉर्मूले से मैं आपको पूरा Mole concept के जितने भी क्वेश्चन हैं उन सबको solve करना सिखा दूंगा। तो देखो करना क्या है, अगर हमसे पूछे नंबर ऑफ मोल्स फाइंड करना हो और गिवन मास और मोलर मास दे दे तो हम इस फॉर्मूले का यूज़ करेंगे। अगर हमें क्वेश्चन में नंबर ऑफ मोल्स दे के और नंबर ऑफ पार्टिकल्स हमसे पूछे और एवोगाड्रोज नंबर हमें पता होता है तो फिर हम इसका रिलेशन इसके साथ फाइंड करेंगे। ठीक है, अगर हमसे क्वेश्चन में ये पूछ दे कि नंबर ऑफ पार्टिकल्स हमें दे रखा है, एवोगाड्रोज नंबर हमें पता है, मोलर मास पता है और गिवन मास अगर हमें दे देगा तो फिर हम इस वाले फॉर्मूले का यूज़ करेंगे इतना। तो इसी तरीके से हम सभी क्वेश्चन को solve कर देंगे। अगर हमसे नंबर ऑफ पार्टिकल्स पूछे, एवोगाड्रोज नंबर पूछे या हमसे गिवन मास पूछे और मोलर मास पूछे और नंबर ऑफ मोल्स पूछे तो हम सबका एक दूसरे से रिलेशन में लाके और हम क्वेश्चन बना सकते हैं। ठीक है, तो इस चीज़ को आप बिल्कुल ध्यान रखना। तो ये एक रिलेशन तो इसके साथ बनेगा, एक रिलेशन इसके साथ बनेगा और एक रिलेशन ये जो है ये और ये बनेगा इसके साथ। मतलब ये है कि मैं नंबर ऑफ मोल्स फाइंड करना चाहता हूँ और नंबर ऑफ पार्टिकल्स हमें पता हो और एवोगाड्रोज नंबर हमें पता हो तो हम इस वाले फॉर्मूले से नंबर ऑफ मोल्स निकाल सकते हैं, या हमें नंबर ऑफ मोल्स दे दे और नंबर ऑफ पार्टिकल्स हमसे पूछे तब पर भी हम ये वाली formula का यूज़ करेंगे। तो आप देखना क्वेश्चन में किस तरीके से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। अगर हमसे क्वेश्चन में गिवन मास पूछे जाएगा और मोल्स दे देगा तो हम इस वाले फॉर्मूले का यूज़ करेंगे। गिवन मास दे के और नंबर ऑफ पार्टिकल्स हमसे पूछा जाएगा तो फिर हम इस वाले फॉर्मूले का यूज़ करेंगे। तो चलो एक एक करके क्वेश्चन को देखते हैं कैसे बनाना है। तो हमने पहला क्वेश्चन लिया है, calculate the number of moles of the following. हमें नंबर ऑफ मोल्स फाइंड करना है जो ये दिया गया है इनका। तो दिया गया है 12 ग्राम ऑफ हीलियम और बी में दिया गया है नंबर ऑफ पार्टिकल्स हीलियम का।
तो देखो मैंने ये वाला formula यहाँ पर लिख दिया है। आप मुझे बताओ कि फर्स्ट पार्ट को solve करने के लिए इनमें से कौन सा रिलेशन मैं लिखूँगा। तो थोड़ी देर आप वीडियो को पॉज करके पहले सोचो और फिर इसको solve करने की कोशिश करो। तो आपका आंसर बिल्कुल सही है कि हम इस वाले रिलेशन को यहाँ पर लिखेंगे। तो ये है नंबर ऑफ मोल्स, ये है गिवन मास और ये है मोलर मास। तो हम इसका यूज़ क्यों करेंगे, क्योंकि हमें गिवन मास दे रखा है और हीलियम का मोलर मास हमें पता होता है चार होता है। तो ये मैंने पिछले वीडियो में बता दिया कि कैसे मोलर मास फाइंड करते हैं। तो हम बहुत ही आसानी से इसको फाइंड आउट कर सकते हैं क्योंकि हमें सब कुछ दिया हुआ है। तो गिवन मास दे रखा है फिफ्टी टू और मोलर मास जो होता है वो चार होता है। तो हम इसको काटेंगे तो ये थर्टीन आएगा। तो हमारा नंबर ऑफ मोल्स जो है वो आंसर थर्टीन है, ये निकल के आ गया हमारा आंसर। ऐसे ही आप मुझे बताओ कि सेकंड पार्ट को हमें कैसे करना है, किस रिलेशन को मैं यहाँ पर लिखूँगा। तो आपका आंसर सही है, हम इस वाले रिलेशन को लिखेंगे क्योंकि यहाँ पर ये नंबर ऑफ पार्टिकल्स है डिवाइड बाई एवोगाड्रोज नंबर और इससे नंबर ऑफ मोल्स हमें मिल जाएगा। और हमें एवोगाड्रोज नंबर हमें पता होता है कितना होता है, six point zero two two into ten is to power twenty three. और ये हमें दे रखा है नंबर ऑफ पार्टिकल्स हमें दे रखा है हीलियम का, तो इस वाले रिलेशन से हम फाइंड आउट कर सकते हैं। तो नंबर ऑफ पार्टिकल्स कितना दे रखा है, twelve point zero four four into ten is to power twenty three और एवोगाड्रोज नंबर कितना दे रखा है, six point zero two two into ten is to power twenty three. तो इनको जब हम काटेंगे ये ten is to power twenty three, ten is to power twenty three से कट जाएगा, ये सिक्स वन जा सिक्स और ये सिक्स टू जा ट्वेल्व। तो हमारा नंबर ऑफ मोल्स जो है वो दो निकल के यहाँ से आएगा। तो देखो आप कितना आसानी से निकाल सकते हो इस तरीके से क्वेश्चन। तो मैंने पहले ही कहा था कि इस रिलेशन को भूलना नहीं है बिल्कुल। आपसे नंबर ऑफ मोल्स पूछ सकता है, नंबर ऑफ पार्टिकल्स देके, गिवन मास देके, मोलर मास देके, कुछ भी देके पूछ सकता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। दूसरा क्वेश्चन हमारा है calculate the mass of the following. हमें मास फाइंड करना है जो हमें ये नीचे दिया गया क्वेश्चन है उनका। ऑप्शन ए में जो है वो दे रखा है zero point five moles of nitrogen gas. तो हमें मोल दे रखा है और हमसे पूछ क्या रहा है मास। और सेकंड क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, नंबर ऑफ पार्टिकल्स दे के और मास पूछ रहा है। तो आप मुझे ये बताओ कि ऑप्शन ए को जब हम solve करेंगे तो इनमें से कौन सा इक्वेशन को हम लगाएंगे। तो देखो यहाँ पर हमसे मास पूछ रहा है, यानी ये हमें फाइंड करना है और मोलर मास हमें पता होता है नाइट्रोजन गैस का, तो मोलर मास भी हमें पता है और नंबर ऑफ मोल्स भी पता है। तो आपका आंसर बिल्कुल सही होगा कि हम इस वाले इक्वेशन का यूज़ करेंगे। तो मैं यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ इसको, number of moles is equal to given mass divide by molar mass. तो देखो मोलर मास जो होता है नाइट्रोजन गैस का वो होता है ट्वेंटी एट, नाइट्रोजन का होता है चौदह, क्योंकि नाइट्रोजन यहाँ पर दो है तो हमने चौदह को दो से गुना कर दिया है, तो अट्ठाईस ग्राम निकल के जो हमारा आएगा वो नाइट्रोजन गैस का मोलर मास होगा। तो हमारे पास क्या क्या चीज़ है, zero point five number of moles दे रखा है। अब हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे क्रिस क्रॉस वाली।
तो हम इसको इससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये कितना है, ये है twenty eight is equal to mass, तो हमें मास मिल जाएगा। अब देखो ज़ीरो पॉइंट फाइव को मैं वन बाई टू भी लिख सकता हूँ, क्योंकि वन बाई टू का मतलब हो गया ज़ीरो पॉइंट फाइव, और इसको मैंने गुना कर दिया ट्वेंटी एट से, तो टू वन जा टू और फोर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी एट, तो मास हमारा कितना निकल के आ गया है फोर्टीन ग्राम। तो हमारा, तो हमारा ए का आंसर होगा फोर्टीन। ठीक है, आप मुझे बताओ कि नंबर ऑफ पार्टिकल्स दे रखा है और हमसे मास पूछ रहा है, तो मैं कौन सा इक्वेशन यूज़ करूँगा। आप वीडियो को रोक के और मुझे बताओ। तो आपका आंसर बिल्कुल सही होगा कि हम इस वाले इक्वेशन को solve करेंगे, given mass by molar mass is equal to number of particles divided by Avogadro's number. तो देखो नंबर ऑफ पार्टिकल्स भी दे रखा है, एवोगाड्रोज नंबर हमें पता होता है, मोलर मास भी हमें पता है, हमें फाइंड करना है ये वाला। तो मैं इसको क्रिस क्रॉस मल्टीप्लाई करूँगा तो ये क्या होगा, ये फाइंड करना है हमें गिवन मास, तो ये हो जाएगा N by Avogadro's number into, इसको मैं ऊपर मल्टीप्लाई कर दूंगा, तो ऐसे होगा इक्वेशन। अब हमारे पास जो वैल्यू है उसको रख दो, तो नंबर ऑफ पार्टिकल्स दे रखा है six point zero two two into ten is to power twenty three, और एवोगाड्रोज नंबर कितना होता है वो भी इतना ही होता है, zero point six point zero two two into ten is to power twenty three, और मल्टीप्लाई क्या करना है मोलर मास। और अभी मैंने बताया कि नाइट्रोजन molecules का ट्वेंटी एट होता है मोलर मास। तो ये देखो ये कट गया, एक हो गया ये वन इंटू में ट्वेंटी एट, तो ट्वेंटी एट को वन से करेंगे तो ट्वेंटी एट ही आएगा। तो जब हमारा मास निकलेगा बी का वो आएगा ट्वेंटी एट ग्राम। तो देखो मैंने इसका आंसर भी बिल्कुल इसी फॉर्मूले से निकाल दिया है। तो जितने भी हमारे पास क्वेश्चन आएंगे सबको हम इसी फॉर्मूले से निकालेंगे। थर्ड क्वेश्चन हमसे कह रहा है convert twenty two gram of carbon dioxide into moles. हमें बाईस ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड को मोल्स के अंदर कन्वर्ट करना है कि कितना मोल्स होगा अगर मेरे पास बाईस ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड है तो। तो आप मुझे ये बताओ कि इनमें से कौन सा इक्वेशन यूज़ करूँगा। तो आपका आंसर बिल्कुल सही है कि N is equal to given mass by molar mass वाला इक्वेशन यूज़ करूँगा, क्योंकि यहाँ पर गिवन मास भी है हमारे पास और कार्बन डाइऑक्साइड का हम मॉलिकुलर मास निकालते हैं तो उसका मॉलिकुलर मास फोर्टी फोर ग्राम होता है। तो हमारे पास दोनों चीज़ें प्रेजेंट है, गिवन मास भी है और मॉलिकुलर मास भी है, इसलिए हम इस इक्वेशन का यूज़ करेंगे। तो नंबर ऑफ मोल्स निकालने के लिए हम क्या करेंगे, गिवन मास कितना है ट्वेंटी टू ग्राम और मोलर मास कितना है फोर्टी फोर ग्राम। जब हम इसको डिवाइड करेंगे तो ये वन बाई टू होगा, तो नंबर ऑफ मोल्स हमारा वन बाई टू निकल के आएगा और वन बाई टू को अगर हम डिवाइड करेंगे तो ज़ीरो पॉइंट फाइव होगा। तो नंबर ऑफ मोल्स जो है बाईस ग्राम कार्बन डाइऑक्साइड में ज़ीरो पॉइंट फाइव मोल्स प्रेजेंट है। मैं आपको एक क्वेश्चन दे रहा हूँ, आपको कमेंट में बताना है। फोर्थ क्वेश्चन है convert twelve point zero four four into ten is to power twenty three molecules of sulphur dioxide into moles. इतना molecules दे रखा है सल्फर डाइऑक्साइड को और कन्वर्ट करना है इसको मोल्स के अंदर।